का मकसद सिर्फ लार्जर देन लाइफ को दिखाना ही नहीं होता, बल्कि जो रियल में लार्जर देन लाइफ है उसे ह्यूमनाइज करना भी होता है। और यही वो जगह है जहां डिफरेंट मटेरियल और इमोशनल वर्ल्ड्स आपस में जुड़ते हैं और एक दूसरे से आइडेंटिफाई कर पाते हैं। नमस्कार, मैं हूं रितिका और आज हम बात करेंगे इस हफ्ते की रिलीज पानीपत के बारे में। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है आशुतोष गोवरीकर ने। अगर आप उनकी फिल्मोग्राफी पर गौर करें तो आपको ये आसानी से पता चल जाएगा कि उन्हें इतिहास से कुछ खास लगाव है, लेकिन उनकी ये आदत भी रही है कि इस प्यार के नाम पर कभी-कभी वो ज्यादा ही छूट ले लेते हैं। खैर, पानीपत द ग्रेट बिट्रेयल एक पीरियड फिल्म है। हम सबने कभी ना कभी पानीपत के ऐतिहासिक युद्धों के बारे में सुना है, तो ये फिल्म पानीपत की तीसरी लड़ाई पर आधारित है जो जनवरी 1761 में मराठा और अफगान शासकों के बीच हुई थी। फिल्म की कहानी शुरू होती है निजाम शासकों के किले पर मराठा शासकों की जीत से, और उस युद्ध में दिखाया जाता है सदाशिव राव भाऊ का शौर्य और पराक्रम। और फिल्म में इस भूमिका को निभाया है Arjun Kapoor ने। सदाशिव राव पेशवा यानी मोहनीश बहल के चचेरे भाई हैं और मराठा साम्राज्य के विस्तार में उनका बड़ा योगदान है। कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती है उसमें ईर्ष्या, धोखा, प्रेम, बलिदान और हिंसा के एलिमेंट्स जुड़ते चले जाते हैं। युद्ध जीतने के बाद सदाशिव राव पेशवाओं के हेडक्वार्टर पूना के शनिवार वाड़ा वापस लौटते हैं तो उनका स्वागत करने के लिए खड़ी दिखाई देती हैं Parvati Bai, played by Kriti Sanon. Parvati Bai बचपन से ही सदाशिव राव से प्यार करती हैं, लेकिन सदाशिव राव उसे नकारते रहते हैं। हालांकि फिल्म में एक ऐसा मोड़ आता है जब वो मान लेते हैं कि वो भी पार्वती बाई से प्यार करते हैं और आगे चलकर उनकी शादी भी हो जाती है। इतिहास में दिलचस्पी रखने वालों को ये पता होगा कि एक ऐसा दौर था जब मराठा साम्राज्य का विस्तार काफी ज्यादा हो गया था और अलग-अलग राजाओं और छोटे शासकों से मराठा चौथ यानी टैक्स वसूला करते थे, और यही इस फिल्म का कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट है। नजीबुद्दौला नाम के एक शासक ने चौथ देने से मना कर दिया और मराठा शासकों को युद्ध में हराने के लिए उसने सत्ता का लालच देकर अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली यानी Sanjay Dutt को बुला लिया। आगे ये पूरी film run up to the Panipat war है। कौन-कौन से शासक मराठा और अब्दाली का साथ देते हैं, युद्ध की तैयारी कैसे की जाती है, वगैरह वगैरह। और फिर होती है पानीपत की लड़ाई। ये फिल्म यूं तो Arjun Kapoor के इर्द गिर्द ही घूमती है, लेकिन Arjun Kapoor सदाशिव राव भाऊ तक का सफर पूरा नहीं कर पाए हैं, वो कहीं बीच में हैं। लेकिन Kriti Sanon ने चौंकाया है। जी हाँ, ना सिर्फ अपने कन्विक्शन से बल्कि उनकी एक्टिंग में एक स्ट्रेंथ दिखता है। जहां तक Sanjay Dutt की बात है तो उन्हें अब एक वेटरन एक्टर का खिताब दे देना चाहिए। मोनीश बहल हो या पेशवा यानी उनकी पत्नी का किरदार निभा रही Padmini Kolhapuri, या फिर कई भूले बिसरे और नए कलाकार, उनमें से ज्यादातर एक्टर्स ने फिल्म में अपने सधे अभिनय के जरिए पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन दिया है।
हालांकि ये फिल्म एक हिस्टोरिकल सब्जेक्ट पर बेस्ड है, लेकिन इसमें बहुत कुछ ऊपर नीचे नहीं हो रहा है। फिल्म लार्जली एक प्लेन ट्रैक पर चलती है। कई बार ये भी लगता है कि हिस्ट्री का पूरा चैप्टर ही पढ़ाया जा रहा है, निश्चित तौर पर ड्रामेटिक इनपुट्स के साथ। पर फिल्म में कई छोटे छोटे मोमेंट्स हैं जो आपके इंटरेस्ट को जिंदा रखते हैं, लेकिन ये देखना दिलचस्प लगता है कि फिल्म वेरियस ह्यूमन इमोशंस को प्रायोरिटी देती है। हालांकि कहीं कहीं वो बेहद स्टीरियोटिपिकल हो जाता है। प्रोडक्शन डिजाइन और सिनेमेटोग्राफी के लिहाज से तो कुछ सीन्स बेहद उम्दा हैं। फिल्म के गानों की बात करें तो कई गाने फिल्म में ठूसे हुए लगते हैं, लेकिन सैकड़ों लोगों की कोऑर्डिनेटेड कोरियोग्राफी को देखना आंखों को सुख देता है। फिल्म दो घंटे तिरपन मिनट लंबी है, जिसे सुनते ही देखने की हिम्मत कम हो जाती है, क्योंकि अगर आप कोई ब्रिलियंट फिल्म नहीं बना रहे हैं तो आप इस रन टाइम को जस्टिफाई नहीं कर सकते।